इन ट्रिक्स को जिसने जान लिया उसको 95 परसेंट स्कोर करने से बोर्ड एग्जाम में कोई नहीं रोक पाया। तो कौन कौन सी ट्रिक है, उन सारी ट्रिक्स के बारे में बात करेंगे और बहुत बेहतरीन कुछ बताएँगे। भाई इतनी सारी चीजें बताने वाला हूँ आज की वो सारी चीजें अगर तुमने फॉलो कर ली तो तुम्हें एक एवरेज स्टूडेंट से टॉपर स्टूडेंट की कैटेगरी में जाने से कोई नहीं रोक सकता। ठीक है, तो सबसे पहले मैं अपने बारे में बता दूँ कि मैं कौन हूँ जो मैं तुम्हें ये ज्ञान दे रहा हूँ। मैंने अपने पूरे स्टूडेंट कैरियर में बहुत सारे एग्जाम फोड़े हुए हैं भाई। एमएससी गोल्ड मेडलिस्ट हूँ मैं, इंस्पायर फेलोशिप जो all over India one percent top students को मिलती है, I was the inspire fellow. तो मैं इतना तो कर चुका हूँ भाई कि मैं तुम्हें ये बातें बता सकता हूँ कि हाँ कौन कौन सी चीजें तुम फॉलो करो जिससे तुम्हारा एग्जामिनेशन भी निकले, तुम्हारा बोर्ड एग्जामिनेशन बहुत अच्छा निकले और तुम जिस एग्जामिनेशन की तैयारी करने वाले हो उस एग्जामिनेशन में भी तुम बहुत बेहतरीन तरीके से अपना 100% नहीं 200% दे पाओ। और देखो ये सारी बातें जो है वो साइंटिफिकली प्रूवन है, ऐसा नहीं है कि मैं कोई हवाई पुल बना रहा हूँ, मैं तुम्हें ऐसी बता, बात, बातें बता रहा हूँ जो ऐसी है कि मतलब इसको हवा में ही रखा जाए तो ठीक है, ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। सारी चीजें भाई प्रैक्टिकली पॉसिबल है। सिंपल सी बात हम करेंगे, हम हार्ड वर्क तो करते आ रहे हैं अभी तक, हम खेलते भी नहीं हैं, हम पढ़ते रहते हैं, पूरा दिन हम पढ़ते रहते हैं, बारह बारह अठारह अठारह घंटे पढ़ते हैं, फिर भी हमारा रिजल्ट जो आता है वो टॉपर स्टूडेंट से कम आ जाता है, जो टॉपर स्टूडेंट जाकर के खेल भी रहा है, सो भी रहा है, बहुत बेहतरीन तरीके से अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहा है। तो कौन सी चीजें वो फॉलो करता है या कौन सी ऐसी ट्रिक है, उन सारी चीजों के बारे में बात करेंगे। तो शुरू से शुरू करते हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है प्रशांत और मैं पढ़ाता हूँ आपको बायोलॉजी और chemistry for your board examination. तो देखना शुरू करते हैं हम लोग कौन कौन सी वो ट्रिक हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि इन सारी चीजों को बहुत बेहतरीन तरीके से आप समझ पाए तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो सबसे पहले देखो हम बात करते हैं यहाँ पर, तो पहली चीज क्या आती है, देखो सारी चीजें लिखी हुई है, everything is mention, you have to clear about your syllabus. अब आप कहेंगे sir clear about your syllabus मतलब क्या है? क्लियर अबाउट योर सिलेबस कहने का मतलब है कि इस टाइम पर आपके लिए क्या जरूरी है सिलेबस में। भाई करना तुमको सिंपल सा है, जो मैं बोल रहा हूँ वही वही करना है। क्या करना है, कोविड के बाद के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स निकाल लेने और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर निकालने के बाद एक बार गो थ्रू करो, चाहे फिजिक्स चाहे केमिस्ट्री चाहे बायो चाहे मैथ्स, सारे सब्जेक्ट में सिलेबस रिड्यूस हो गया है तुम्हारा। बहुत सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो अब नहीं आते हैं, बट तुम्हें कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में, तुम्हें यूट्यूब पे बहुत सारे टीचर्स वो सारी चीजें पढ़ा रहे हैं अभी, और वो तुम्हारे काम का नहीं है। So firstly you have to very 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 clear about your syllabus. आपको अपने सिलेबस के बारे में बहुत क्लियर होना चाहिए, कौन कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि 60 टू 70% सिलेबस ऐसा होता है बोर्ड एग्जामिनेशन में जिससे क्वेश्चन लगातार रिपीट हो रहे हैं। तो भाई पहले 70% पहुँच जाए हम लोग, उसके बाद 90 भी पहुँच जाएँगे। पहले 70 कंप्लीट कर लें, उसके बाद 90 तक की भी चढ़ाई पूरी कर लेंगे, है ना? तो सबसे पहले क्या होना है, clear about your syllabus. Then अगर आप क्लियर हो गए अपने सिलेबस के बाद, तो आप क्या बोलेंगे, आप उन टॉपिक्स को प्रायोरिटी में रखेंगे कि वो टॉपिक तो आपको छोड़ने ही नहीं है, कुछ भी हो जाए वो टॉपिक नहीं छोड़ने हैं भाई, उन टॉपिक को बिल्कुल चाट लेना है कायदे से। और कैसे, हमको देखो प्लान करना है। प्लान कैसे करना है, firstly you have to prioritise, then you have to plan. अब आप प्लान कैसे करेंगे? प्लान देखो दो तरह का हो सकता है। एक हो सकता है लॉन्ग टर्म प्लान, जो आप लॉन्ग टर्म प्लान तब करते हैं जब आप, आप सेशन के स्टार्टिंग में थे। बट अभी क्या आ गया बेटा, अभी आ गया है नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, तीन महीने आपके पास बचा हुआ है और फरवरी में तो आपके एग्जाम होना शुरू हो जाते हैं, फरवरी लास्ट तक या मार्च स्टार्टिंग में, है ना। तुम भी जानते हो, हम भी जानते हैं, सारी चीजें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है, कोई किसी से छुपा नहीं है। क्या बोल रहे हैं आपको, क्या करना है, आपको शॉर्ट टर्म प्लान करना है। शॉर्ट टर्म प्लान कहने का मतलब कि भाई एक महीने का जब हम प्लान बनाते हैं ना, तो हम सोचते हैं कि यार चलो एक महीना है अभी कर लेंगे। नहीं, सोचना नहीं है, अभी करना है। वन डे और डे वन, हम एक दिन कर लेंगे और हम आज करना शुरू कर रहे हैं, this is my day one, है ना। तो प्लान करना है आपको, शॉर्ट टर्म प्लान करना है, एक दिन का प्लान करना है, बहुत ज्यादा है तो एक हफ्ते का प्लान करना है, उससे ज्यादा नहीं करना है। एक हफ्ते का प्लान किया, उसको भाई पूरी जी जान लगा करके एग्जीक्यूट किया, और उसके बाद क्या किया है, उसके बाद जब हम पूरे महीने में देख रहे हैं तो चार हफ्ते जब हम देखेंगे और एक महीने में ओवरऑल देखेंगे तो हम कम से कम इतना सिलेबस खत्म कर चुके होंगे। और जैसे इतना हम सिलेबस खत्म करते हैं, भाई मेरी बात मान लो, तुम्हारा कॉन्फिडेंस इस जगह पर होता है और तुम कहते हो कि अरे इतना कंप्लीट किया है, अभी ये भी कंप्लीट करूँगा मैं, है ना। तो हम क्या करेंगे, हम प्रायोरिटाइज करेंगे, उसके बाद हम क्या करेंगे, प्लान करेंगे, then हम क्या करेंगे। देखो टाइम टेबल में तुम्हें बनाने के लिए नहीं बोलूँगा, क्योंकि तुम्हारा स्कूल भी है, तुम्हारे प्री बोर्ड्स भी लगे हुए हैं, सारी चीजें लाइंड अप हैं। इस टाइम पर सारी चीजें लाइंड अप हैं और बिल्कुल ऐसे लाइंड अप है कि कुछ तुम्हारे पास टाइम है ही नहीं। तुम उसमें भी टाइम निकाल कर काट छाट करके टाइम टेबल बनाओगे अपना, और वो टाइम टेबल फॉलो नहीं होगा, ये तुमको ही पता है और ये मुझे ही पता है। तो तुम्हें करना क्या है, तुम्हें टास्क टेबल बनाना है। टास्क टेबल बनाना है, एक दिन में मुझे इतना काम करना है और इतना ही काम करना है, ना इसके ज्यादा ना इससे कम। ज्यादा हो जाए वो अलग बात है, उससे कम नहीं करना है। और रोज के रोज जब तुम अपनी प्रोग्रेस देखोगे तो तुम्हारा खुद का मोराल अप होता जाएगा। जो अभी तक तुम सोच रहे थे कुछ नहीं पढ़ा है मैंने, वो इस टाइम पर तुम इतना पढ़ लोगे, इतना पढ़ लोगे कि तुम जब एग्जाम देने जाओगे तुमको लगेगा कि हाँ यार बहुत सही चीज मैं पढ़ करके आया हूँ, अब आ जाए कोई भी क्वेश्चन अभी ऐसे करके देता हूँ, है ना, अब भी करके देता हूँ। चलो अब फिर देखते हैं हम यहाँ पे। तो टास्क टेबल के बाद क्या आता है भैया, यहाँ पे एक टेक्निक आती है जिसको हम बोलते हैं पोमोडोरा टेक्निक। ठीक, अब पोमोडोरा टेक्निक क्या है भाई? देखो पोमोडोरा टेक्निक बहुत सिंपल सी है कि हमारा ह्यूमन ब्रेन जो है वो 25 मिनट से ज्यादा रिटेंशन टाइम नहीं होता है इसका। 25 मिनट के बाद तुरंत ही अलग-अलग थॉट्स आना शुरू होते हैं।
तो आपको क्या करना है, आपको 25-25 मिनट के 25-25 मिनट्स के आपको स्लॉट डिवाइड कर लेना है। एक घंटे को आपने 25-25 मिनट्स में डिवाइड किया, चार स्लॉट हो गए एक घंटे में, और उन 25 मिनट्स का आपको रिटेंशन टाइम रखना है केवल। जैसे 25 मिनट्स कंप्लीट हुआ, आपने कुछ भी अपने आप को रिवॉर्ड दे दिया यार। रिवॉर्ड देने का मतलब आपने टॉफी रख ली और क्या किया आपने, जैसे 25 मिनट आपने कंप्लीट किया, आपने एक टॉफी खा ली, है ना। तो ये क्या है, ये पोमोडोरा टेक्निक आपके रिटेंशन टाइम को बढ़ाएगी और आप देखोगे कि एक साथ जब आप दो घंटे बैठोगे तो आपको लगेगा कि आपने आठ स्लॉट कंप्लीट किए। अब ये सारी चीजें जो है वो क्या है, वो तुम्हारे मोराल को कहीं ना कहीं अप कर रही हैं और तुम्हें और ज्यादा मेहनत करने के लिए मोटिवेट कर रही हैं, ठीक है। तो पोमोडोरा टेक्निक के बाद क्या आती है भाई, देखो सिंपल सी बात, जब मैं पढ़ता हूं, जब मैं पढ़ता हूं तो मैं क्या बोलता हूं, अगर मैं मान लेता हूं कि मेरे पास ये पेज है और मैं, मेरे को इतना ही पेज पढ़ना है। अब मैंने क्या किया, मैंने बहुत अच्छे से इसको पढ़ लिया, पढ़ लिया, पढ़ लिया। अब मैं क्या करूंगा, जब मैं कहीं से भी मूव कर रहा हूं, मैं मूव कर रहा हूं, मैं यहां से यहां मूव कर रहा हूं, मैं यहां से घर तक जा रहा हूं, घर से वापस आ रहा हूं यहां पे इंस्टीट्यूट, तो मैं क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि मैं उसको रिटेंशन करूंगा, मैं सोचूंगा उसके बारे में, मेरे सबकॉन्शियस माइंड में वही चीजें चलनी चाहिए। अगर मैं केमिस्ट्री की बात करूं, मैं सोल्यूशन चैप्टर की बात कर रहा हूं, तो मैं क्या बोल रहा हूं, मेरे दिमाग में सोल्यूशन चैप्टर चलना चाहिए। क्या मैंने पढ़ा था, कौन कौन से टॉपिक थे, अच्छा इस टॉपिक में ये था, अच्छा यहां मोलालिटी का फॉर्मूला ये था, मोलालिटी का फॉर्मूला ये था, वॉल्यूम बाय मास का फॉर्मूला ये था, ये सारे फॉर्मूलाज हैं, सारी चीजें हैं, केएफ की वैल्यू, केबी की वैल्यू, ये सारी वैल्यूज चलनी चाहिए आपके दिमाग में। जब आपके सबकॉन्शियस माइंड में भी वही चल रहा है, आप अपने ब्रेन को बार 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 बता रहे हो कि इतनी चीजें मैंने पढ़ ली हैं, अभी इतनी चीजें पढ़नी बाकी है, इतनी चीजें पढ़ ली हैं, इतनी चीजें पढ़नी बाकी है, तो अल्टीमेटली आप फोकस्ड हो रहे हो अपनी चीजों में। और जब आप फोकस्ड हो रहे हो तो भाई मैं फिर से बोल रहा हूं तुम्हें, तुम्हारा जितना सिलेबस है वो 100% एक लिमिटेड टाइम फ्रेम में कंप्लीट होना ही होना है, ठीक है। तो क्या करना है भाई, सोचना है उसके बारे में, जो जो तुम पढ़ रहे हो उसके बारे में सोचना है बस। उसके बाद हम क्या बोलेंगे, एक टेक्निक आती है जिसको हम बोलते हैं फेमस टेक्निक। फेमस टेक्निक क्या है भाई, देखो फेमस जो है वो साइंटिस्ट हैं और ये क्या बोलते हैं, ये बोलते हैं कि आपको कोई भी चीज याद करनी है, मैं फिर तुमसे बोल रहा हूं एवरीथिंग is scientific, कोई भी चीज तुमको याद करनी है, तुम क्या करो उसको समझाओ, तुम दूसरे को समझाओ। मैं कह रहा हूं तुम कुछ मत करो, तुम फोन निकाल करके अपना जितनी भी चीजें हैं वो रिकॉर्ड कर लो, ठीक। अब देखो फोन से मैं तुमसे कहूंगा कि तुम दूर रहो, बट अगर तुम्हारे पास कोई ऑप्शन नहीं तुम ये कर सकते हो। तुम दीवार को समझाओ, तुम अपने छोटे भाई बहन को पकड़ लो उनको समझाओ, तुम मम्मी को समझाओ, तुम सर को समझाओ, अपने बेस्ट फ्रेंड को समझाओ। बट जब तुम बार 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 वही चीजें बोलोगे, बार बार तुम वही चीजें सुनोगे, तुम्हारे सबकॉन्शियस माइंड में भी जा रहा है, तुम्हारे दिमाग में वही चीजें चल रही हैं, और अल्टीमेटली जब तुम अपने एग्जामिनेशन को देने के लिए बैठोगे तो तुम्हें वो सारी चीजें रिकॉल होंगी। और जब सारी चीजें रिकॉल होंगी तो भाई 100% तुम्हारा रिजल्ट बहुत बेहतरीन आना है। फिर से हम क्या बोलते हैं, देखो अपने रिसोर्सेस को बहुत लिमिटेड रखो।
अपने रिसोर्सेज को लिमिटेड रखने का मतलब आपके पास तीन रिसोर्सेज अभी होने चाहिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि पूरा बोर्ड्स का सीबीएसई का पेपर यहीं से बनता है, इसके अलावा और कहीं नहीं बनता है। सबसे पहला तुम्हारा एनसीईआरटी, दूसरा एनसीईआरटी एग्जाम्पलर, और तीसरी हम बात करते हैं जिसको हम बोलते हैं लैब मैनुअल। अगर आप केमिस्ट्री की बात करते हो, अगर आप बायो की बात करते हो, आप फिजिक्स की बात करते हो, तो इन सब में आपको लैब मैनुअल मिल जाता है। और ये सारे लैब मैनुअल से भी बेटा सीधे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि तुमको ही पता है कि अभी जो प्रीवियस वाला ट्रेंड देख रहे हो उन सारे ट्रेंड्स में तुमको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा मिल रहे हैं। तो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन बनाए कहां से जा रहे हैं, सोर्सेस क्या हैं? वो सोर्सेस है तुम्हारे एग्जाम्पलर और तुम्हारा जो लैब मैनुअल वाला पोर्शन है और तुम्हारी एनसीईआरटी, यही तीन चीजें, यही तीन चीजें तो आप लिमिटेड रखेंगे। और आपके क्या है बेटा, ये आपके स्मार्ट रिसोर्सेस है। समझ में आ गई बात? और उसके बाद आप लास्ट में देखोगे तो भाई देखो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आती है क्या, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आती है, देखो हमारा ह्यूमन ब्रेन तब बहुत तेजी से काम करता है अगर हम अपने आप को डेडलाइन दे देते हैं। हमको पता है कि हमको कल हमारा एग्जाम है तो आज हम ऑटोमेटिकली पढ़ेंगे, हमें पढ़ना ही है भाई, कोई ऑप्शन नहीं होता है हमारे पास। होता है ना कि यार अगर नहीं पढ़ेंगे तो हमारे फ्रेंड ने मुझे बताया कि नहीं बताया, कहीं मुझे अलग तो नहीं बैठा दिया जाएगा, मैं कुछ भी ना कर पाऊं, तो क्या हो गया, ये डेडलाइन हो गई, कल एग्जाम है। तो अपने आप को डेडलाइन दो कि हमें आज के आज इतनी चीजें कंप्लीट करनी है, अगर ये नहीं कंप्लीट हुई है तो मैं ये पर्टिकुलर खाना नहीं खाऊंगा। वैसे मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं, बट मैं कह रहा हूं कि तुमने डेडलाइन दे दी अपने आप को। तुमने कहा कि अगर मैंने पढ़ाई नहीं की तो मैं खेलने नहीं जाऊंगा, मैं कोई मेरा बहुत बेस्ट फ्रेंड है मैं उससे बात नहीं करूंगा। ये सारी चीजें हैं जो तुम क्या बोल रहे हो, अपने आप को डेडलाइन दे रहे हो। छिछोरे मूवी देखिए ना, क्या बोलते हैं, डेडलाइन देते हैं अपने आप को कि ये काम करना ही करना है। वो अपनी मां से बात नहीं करता है तब तक जब तक उसका क्या जो कंपटीशन चल रहा होता है वो कंप्लीट नहीं हो जाता है। ठीक है, तो देखो अगर तुम ये सारी चीजें फॉलो करते हो तो भाई ये सारी चीजें साइंटिफिकली प्रूवन चीजें हैं और तुम्हारे एग्जाम को तुम्हें टॉपर बनाने में और तुम्हारा उस 95% का सपना पूरा करने में 100% मेहनत, 100% तुम्हारे लिए काम करेगी और तुम बहुत बेहतरीन तरीके से अपना 100% दे पाओगे। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, जय हिंद।